हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि साइंस को मैं कंप्लीट एनसीईआरटी से पढ़ा चुकी हूँ और अब मैं साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवा रही हूँ। तो ये प्रैक्टिस का तेरहवां वीडियो है, यानी इसके पहले बारह वीडियो आ चुके हैं। प्रैक्टिस की प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, वहाँ पर आप प्रैक्टिस की जो सभी वीडियो हैं प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा एनसीईआरटी की भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर आप एनसीईआरटी की सभी वीडियो प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो देखने के बाद यदि आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए पहले प्रश्न को पढ़ते हैं। पहले प्रश्न में लिखा है, निम्नलिखित में से कौन जोड़ों के प्रकार के सही मिलान सेट को निरूपित करता है, यानी इसमें मिलान करना है। तो पहले लिखा है कंदुक खल्ल का जोड़, तो ये कहाँ पर पाया जाता है? ये पाया जाता है हाथ व कंधे में। इसे पहले से मिला देंगे, यानी ये सही लिखा हुआ है। धुराग्र जोड़ ये कहाँ पर पाया जाता है? तो ये पाया जाता है गर्दन में। हिंज जोड़ ये पाया जाता है कोहनी में, और अचल जोड़ ये पाया जाता है जबड़े में। यानी ए का पहला, बी का तीसरा, सी का चौथा और डी का दूसरा, पहला विकल्प इसमें आपका सही हो जाएगा। संधि क्या होती है? तो संधि एक जोड़ है जो कंकाल तंत्र में अस्थियों के बीच होती हैं। संधि गति करने में सहायक होती हैं। संधि हमारे कंधों को घुमाने, घुटनों और कोहनियों को मोड़ने और गर्दन को हिलाने में हमारी मदद करती हैं। और मैं आप लोगों को डिटेल में पढ़ा भी चुकी हूँ, तो आपको पता भी होगा। अब एक प्रश्न और पूछ लिया जाता है कि अंगूठे में कौन सी संधि पाई जाती है, यानी कि जो हाथ का अंगूठा होता है इसमें कौन सी संधि पाई जाती है? तो इसमें सैडल संधि पाई जाती है। ये भी आप याद रखिए क्योंकि ये पूछा जाता है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है। पहला लिखा हुआ है अनिषेचित अंडाणु में एक क्रोमोसोम यानी गुणसूत्र होता है। दूसरा है अनिषेचित अंडाणु में क्रोमोसोम के तेईस युगल होते हैं। तीसरा है अनिषेचित अंडाणु में एक एक्स अर्थात लिंग गुणसूत्र होता है। और चौथा है अनिषेचित अंडाणु में बाईस क्रोमोसोम्स होते हैं। तो क्रोमोसोम का एक युग्म जो यह निर्धारित करता है कि कोई व्यक्ति नर है या मादा। तो मनुष्य में तेईस जोड़ी क्रोमोसोम्स यानी गुणसूत्र होते हैं, तो ये आपको याद रखना है। इसमें पूछा गया है कि कौन सा कथन सही है, तो इसमें जो आपका सी विकल्प है कि अनिषेचित अंडाणु में एक एक्स अर्थात लिंग गुणसूत्र होता है, यही सही है।
तो मनुष्य में तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, ये मैंने अभी आपको बताया, जिसमें जो बाईस जोड़ी होते हैं ये समजात होते हैं, जबकि जो तेईसवां जोड़ा होता है लिंग गुणसूत्र होता है, ये आपको याद रखना है। तो इसमें सी विकल्प आपका सही है, अनिषेचित अंडाणु में एक एक्स अर्थात लिंग गुणसूत्र होता है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है एक्स और वाई ऐसे तत्व हैं जो वायु के साथ अत्यधिक अभिक्रियाशील हैं, अतः इन्हें केरोसिन में भंडारित किया जाता है। एक्स और वाई क्या हो सकते हैं? पहला विकल्प है फास्फोरस और सोडियम, दूसरा है फास्फोरस और सल्फर, तीसरा है सोडियम और पोटेशियम और चौथा विकल्प है सल्फर और पोटेशियम। तो इस प्रश्न में आपका जो सही विकल्प है वह है सोडियम और पोटेशियम। सी विकल्प इसमें सही हो जाएगा, क्योंकि ये ऐसी धातुएं हैं जो इतनी तीव्रता से अभिक्रिया करती हैं कि खुले में रखने पर उनमें आग लग जाती है। ऐसी धातुएं बहुत अधिक ऊष्मा उत्पन्न करती हैं जिससे दुर्घटनाएं हो सकती हैं। इसलिए इनकी सुरक्षा और आकस्मिक आग से बचने के लिए इन्हें केरोसिन यानी मिट्टी के तेल में डुबोकर रखा जाता है। तो ये बात आपको याद रखनी है, सी विकल्प इसमें सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है एक्स कोई संश्लेषित रेशा यानी फाइबर है जो ऊन से मिलता जुलता है और इसका उपयोग शॉल, स्वेटर और कंबल बनाने में किया जाता है। एक्स क्या हो सकता है? पहला विकल्प है रेयॉन, दूसरा है एक्रिलिक, तीसरा है नायलॉन और चौथा है पॉलिस्टर। तो मानव द्वारा बनाए गए रेशे संश्लेषित रेशे या मानव निर्मित रेशे कहलाते हैं। इसमें पूछा गया है कि एक्स कोई संश्लेषित रेशा है यानी मानव निर्मित है जो ऊन से मिलता जुलता है और इसका उपयोग शॉल, स्वेटर और कंबल बनाने में किया जाता है। तो यह है एक्रिलिक यानी कि सी सॉरी बी विकल्प इसमें आपका सही हो जाएगा, एक्रिलिक। क्योंकि ये जो रेशा है ये अधिक टिकाऊ और किफ़ायती होते हैं जो उन्हें प्राकृतिक रेशे की तुलना में अधिक लोकप्रिय बनाते हैं, क्योंकि ये टिकाऊ भी हैं और सस्ते भी हैं, तो इसीलिए इनका प्रयोग किया जाता है शॉल, स्वेटर और कंबल बनाने में। अगला प्रश्न दिया गया है, नीचे दी गई किन परिस्थितियों में आग बुझाने के लिए पानी का उपयोग नहीं किया जा सकता? पहला विकल्प है बिजली से लगी आग, दूसरा है लकड़ी का जलना, तीसरा है पेट्रोल का जलना और चौथा है कागज का जलना। इसमें पूछा गया है कि कौन सी आग को पानी से नहीं बुझाया जा सकता। तो इसमें जो ए लिखा हुआ है कि बिजली से लगी आग, तो इसे पानी से नहीं बुझाया जा सकता, तो इसमें ए होगा। लकड़ी का जलना इसे पानी से बुझाया जा सकता है, पेट्रोल का जलना इसे पानी से नहीं बुझाया जा सकता और कागज का जलना इसे भी पानी से बुझाया जा सकता है। तो जो नहीं बुझाए जा सकते वह बताने हैं, तो इसमें ए और सी होगा, यानी कि आपका जो बी विकल्प है वही इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा।
अब जब कभी आग लग जाती है तो क्या करते हैं, हम उस पर जल डालते हैं, क्योंकि जल जो होता है ज्वलनशील पदार्थ को ठंडा कर देता है, जिससे उसका तापमान उसके ज्वलन तापमान से नीचे आ जाता है और यह आग को फैलने से रोकता है। तो लकड़ी की आग, कागज की आग, इन सबको पानी से बुझाया जा सकता है। लेकिन यदि पेट्रोल से आग लगी है, बिजली से आग लगी है, तो इसे बुझाने के लिए पानी का प्रयोग नहीं किया जा सकता। इन्हें बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड सबसे अच्छा अग्निशामक है। तो जो अग्निशामक यंत्र हो में कार्बन डाइऑक्साइड गैस भरी होती है और जो बिजली से आग लग जाती है, पेट्रोल से आग लग जाती है, तो इसे बुझाने के लिए उसका ही प्रयोग किया जाता है, पानी का प्रयोग नहीं किया जाता। तो इसमें बी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। संकटापन्न स्पीसीज की जनसंख्या की स्थिति पर डाटा का संकलन निम्नलिखित में से किसमें है? पहला है ग्रीन डेटा बुक, दूसरा दूसरा है ब्राउन डेटा बुक, तीसरा है रेड डेटा बुक और चौथा है व्हाइट डेटा बुक। तो संकटापन्न स्पीसीज क्या है? तो ऐसी प्रजाति जो अपनी घटती जनसंख्या के कारण विलुप्त होने के कगार पर है, तो उसकी स्थिति पर डेटा का संकलन किया जाता है रेड डेटा बुक में। सी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। यह पुस्तक जो है सभी संकटापन्न जंतुओं और पादपों का रिकॉर्ड रखती है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से गलत कथन को पहचानिए। इसमें गलत कथन बताना है। लिखा है ध्वनि निर्वात में गमन कर सकती है। दूसरा है कंपन की आवृत्ति उच्च है तो तारत्व भी उच्च होता है। तीसरा है सभी कंपन गतियां दोलन करती हैं। और चौथा है बांसुरी में ध्वनि वायु स्तंभ के कंपन द्वारा उत्पन्न होती है। अब इसमें गलत कथन बताना है। तो ध्वनि के बारे में मैं आप लोगों को जब भी ध्वनि से संबंधित कोई प्रश्न आता है तो मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि ध्वनि के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, निर्वात में ध्वनि का गमन नहीं होता। ये मैं आपको हमेशा ही बताती हूँ। तो आप लोगों को पता चल गया कि गलत कौन सा है, पहला विकल्प, क्योंकि इसमें लिखा है ध्वनि निर्वात में गमन करती है, जबकि ऐसा नहीं है, ध्वनि निर्वात में गमन नहीं कर सकती। तो पहला विकल्प आपके प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। बाकी ये तीनों सही लिखे हुए हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, नीचे दिया गया कौन सा समुच्चय ऐसे द्रवों का समाविष्ट करता है जो विद्युत के अच्छे चालक हैं? पहला विकल्प है नींबू का रस, वनस्पति तेल, टोंटी का जल। दूसरा है आसुत जल, शैम्पू, सिरका। तीसरा है नींबू का रस, सिरका, टोंटी का जल और चौथा है शैम्पू, वनस्पति तेल, नींबू का रस।
तो जिनमें विद्युत धारा का प्रवाह हो जाता है, यानी जो अपने में से विद्युत धारा का प्रवाह होने देते हैं, वे कहलाते हैं विद्युत के सुचालक या अच्छे चालक। और जो अपने में से विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होने देते, वह कहलाते हैं विद्युत के कुचालक। इसमें पूछा गया है जो विद्युत के अच्छे चालक हैं, यानी जिनमें से विद्युत धारा का प्रवाह हो जाएगा, तो वह है नींबू का रस, सिरका और टोंटी का जल। सी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है, नीचे दिया गया कौन सा समुच्चय भौतिक परिवर्तनों को समाविष्ट करता है? पहला विकल्प है कांच के टुकड़े टुकड़े करना, केक पकाना, पटाखे फोड़ना। दूसरा है पानी उबालना, भोजन पकाना, लोहे को जंग लगना। तीसरा है कागज जलाना, दूध की दही जमाना, कांच टूटना और चौथा है कांच टूटना, गेहूं पीसना, पानी उबालना। अब इसमें भौतिक परिवर्तन जिसमें समाविष्ट हैं वह बताने हैं। तो मैंने आपको भौतिक और रासायनिक परिवर्तन पढ़ाए हैं। भौतिक परिवर्तन वह परिवर्तन होता है जिसमें पदार्थ के भौतिक गुणों में परिवर्तन हो जाता है, यानी कि आकार, रंग, अवस्था जैसे गुण जो होते हैं इनमें परिवर्तन हो जाता है, तो ये भौतिक परिवर्तन कहलाते हैं और इसमें कोई भी नया पदार्थ नहीं बनता। और जो रासायनिक परिवर्तन होता है इसमें क्या होता है, इसमें एक या एक से अधिक नए पदार्थ बनते हैं, तो ये रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। अब जिसमें कोई भी नया पदार्थ नहीं बन रहा है उस उस विकल्प को आप चुन लीजिए, यानी कि कागज के टुकड़े टुकड़े करना, केक पकाना, केक पकाने में नया पदार्थ बनेगा, पटाखे फोड़ना, तो ये भौतिक परिवर्तन नहीं है। पानी उबालना, भोजन पकाना, भोजन पकाने में नया पदार्थ बन जाएगा, तो ये भी विकल्प उत्तर नहीं होगा। कागज जलाना, दूध की दही जमाना, तो दूध से दही बनना नया पदार्थ बन रहा है, ये भी उत्तर नहीं होगा। डी विकल्प में लिखा हुआ है कांच का टूटना, गेहूं पीसना, पानी उबालना। अब इसमें क्या है, पदार्थ के भौतिक स्वरूप में परिवर्तन हो रहा है। कांच टूटने पर कांच ही रहेगा, गेहूं पीस दिया है यानी कोई नया पदार्थ नहीं बना है, सिर्फ गेहूं का जो रूप है वही बदल गया है, और पानी उबालने पर पानी ही रहेगा, कोई भी नया पदार्थ इनमें नहीं बन रहा है, तो डी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है चौक और पानी के मिश्रण को पृथक करने की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सहायक नहीं होगा? पहला है निस्यंदन, दूसरा है निस्तारण, तीसरा है अवसादन और चौथा है ऊर्ध्वपातन। तो चौक और पानी के मिश्रण को अलग अलग करना है तो इसमें निस्यंदन भी सहायक होगा, निस्तारण भी सहायक होगा, अवसादन भी सहायक होगा। इनके बारे में पहले जान लीजिए, फिर आपको बताते हैं कि जो उत्तर है वह कौन सा विकल्प है। निस्यंदन क्या होता है? चौक और पानी को मिला दिया, फिल्टर पेपर की सहायता से छान लिया, तो ये हो गया निस्यंदन।
अब जो भारी कण हैं चौक के, वो पानी में नीचे इकट्ठे हो जाएंगे। ये अवसादन और उससे पानी को ऊपर से निकाल दिया, ये हो गया निस्तारण। नीचे चौक बैठ जाएगी तली में। अब इसमें जो सहायक नहीं है वह है ऊर्ध्वपातन। तो यही इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा क्योंकि सहायक नहीं है पूछा गया था। अब ऊर्ध्वपातन क्या होता है? तो ऊर्ध्वपातन ठोस अवस्था को सीधे गैसीय अवस्था में बदलने की प्रक्रिया है, तो ये कहलाता है ऊर्ध्वपातन। जैसे कपूर, कपूर ठोस होता है, उसे सीधा गैस में यानी गर्म करते हैं तो सीधा गैस में परिवर्तित हो जाता है, तो यही कहलाता है ऊर्ध्वपातन। तो डी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है एक्स कोई विटामिन है जो वसा में विलेय है और, और त्वचा और आंखों को स्वस्थ रखने में सहायता करता है। वाई ऐसा खाद्य पदार्थ है जिससे इस विटामिन की प्रचुरता है। एक्स और वाई को पहचानिए, यानी कि एक्स कोई ऐसा विटामिन है जो वसा में विलेय है और त्वचा और आंखों को स्वस्थ रखने में सहायता करता है। तो वसा में घुलनशील विटामिन कौन-कौन से होते हैं, आप लोगों को याद रखना है, मैंने आपको बताए थे। वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं ए, डी, ई, के, और जल में घुलनशील होते हैं विटामिन बी और विटामिन सी। अब इसमें एक्स ऐसा विटामिन है जो वसा में विलेय है और त्वचा और आंखों को स्वस्थ रखने में सहायता करता है, और वाई ऐसा खाद्य पदार्थ है जिसमें इस विटामिन की प्रचुरता है। तो वसा में घुलनशील विटामिन ए होता है और ये आंखों को स्वस्थ रखने में और त्वचा को स्वस्थ रखने में सहायक होता है और ये पीले फलों में पाया जाता है। तो डी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग हो जाता है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी और विटामिन डी की कमी से रिकेट्स। ये सब आपको साथ में याद रखने हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, किसी वस्त्रालय के ट्रॉयल के ट्रॉयल कमरे में यदि आप दो समांतर समतल दर्पणों के बीच खड़े हों तो आपके कितने प्रतिबिंब बनेंगे? पहला है दो, दूसरा विकल्प है एक, तीसरा है चार और चौथा है असीम। तो आप किसी ट्रॉयल रूम के दो समांतर समतल दर्पणों के बीच खड़े हैं तो आपके असीम प्रतिबिंब बनेंगे यानी अनंत। तो चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है एक परखनली जिसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है में तांबे का एक टुकड़ा डाला जाता है, इसके लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? पहला विकल्प है कोई अभिक्रिया नहीं होगी, दूसरा है धीमी अभिक्रिया होगी, तीसरा है एक पॉपअप की ध्वनि सुनाई देगी और चौथा है विलयन का रंग परिवर्तित होगा।
तो कॉपर जो है कम अभिक्रियाशील धातु है, तो इसमें जब एक परखनली में जब जिसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है तांबे का टुकड़ा डाला जाएगा तो कोई भी अभिक्रिया नहीं होगी। ए विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। यह देखा गया कि वर्षा ऋतु में कॉपर के एक पात्र का क्षय होकर यह बनता है। क्या बनता है ये बताना है। पहला विकल्प है कॉपर ऑक्साइड और कॉपर हाइड्रोक्साइड की लाल भूरी परत, दूसरा है कॉपर हाइड्रोक्साइड और कॉपर कार्बोनेट की हरी परत, तीसरा है कॉपर कार्बोनेट और कॉपर ऑक्साइड की श्वेत परत और चौथा है कॉपर सल्फाइड और कॉपर कार्बोनेट की काली परत। तो यदि बरसात में आप किसी तांबे के पात्र को नमी में रख देंगे तो उसके ऊपर एक परत जम जाती है। तो यह परत किसकी होती है ये पूछा गया है। तो कॉपर हाइड्रोक्साइड और कॉपर कार्बोनेट की हरी परत, बी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्न में से कौन सा घरेलू पदार्थ लाल लिटमस को नीला करेगा? पहला विकल्प है बेकिंग सोडा, दूसरा है सिरका, तीसरा है नींबू का रस और चौथा है कोई विरंजक। तो लाल लिटमस को नीला कौन करता है? क्षार करते हैं और नीले लिटमस को लाल कर देते हैं अम्ल। ये आपको याद रखना है। अम्ल वे होते हैं जिनका स्वाद खट्टा होता है और क्षार वे होते हैं जिनका स्वाद कड़वा होता है। और अम्ल नीले लिटमस को लाल करते हैं और क्षार लाल लिटमस को नीला करते हैं। तो इसमें जो लाल लिटमस को नीला करेगा वह होगा बेकिंग सोडा और कोई विरंजक, क्योंकि ये दोनों क्षार हैं। सिरका और नींबू का रस अम्ल है, इसीलिए ये नहीं होंगे। तो पहला और चौथा इसमें सही है, यानी कि जो चौथा विकल्प है डी विकल्प, वही आपके प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उस जोड़े की पहचान कीजिए जो ज्वाला के साथ दहन करते हैं। पहला है कपूर मैग्नीशियम, दूसरा है कपूर कोयला, तीसरा है कोयला मिट्टी का तेल और चौथा है मिट्टी का तेल चारकोल। तो जो ज्वाला के साथ दहन करेंगे वह है कपूर और मैग्नीशियम। पहला विकल्प इसमें आपका सही हो जाएगा। तो आज की वीडियो में 16 प्रश्न मैंने एनसीईआरटी बेस्ड लिए हैं। अगले 14 प्रश्न आपके पेडागॉजी के हैं। तो चलिए पेडागॉजी के प्रश्नों को भी हल कर लेते हैं। तो प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विज्ञान अस्थायी है कथन की सही व्याख्या करता है? पहला है विज्ञान विकासशील है, दूसरा है विज्ञान पूर्व अनुमानिक है, तीसरा है विज्ञान एक सामाजिक गतिविधि है और चौथा है विज्ञान रैखिक रूप से अग्रसरित है। तो अस्थायी का मतलब क्या होता है कि एक ऐसी स्थिति जिसमें इसे एक ऐसी स्थिति के रूप में संदर्भित किया जाता है जो पूरी तरह से विकसित नहीं होती या हम इसे निश्चित नहीं कह सकते। तो अस्थायी का मतलब यही होता है। अब इसमें लिखा है कि विज्ञान अस्थायी है, तो इसका अर्थ है कि विज्ञान के जो नियम और सिद्धांत हैं वह बदलते रहते हैं समय के साथ। तो इसमें जो सही कथन है, जो इसकी व्याख्या कर रहा है कि विज्ञान अस्थायी है, तो पहला विकल्प है कि विज्ञान विकासशील है, यानी कि इसमें इनमें विकास हो रहा है नियम और सिद्धांत में, यानी कि वो समय के साथ बदल रहे हैं। तो पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पाठ्य पुस्तकों का विकास की प्रक्रिया का निम्नलिखित में से कौन सा एक वांछनीय लक्षण है? पहला विकल्प है, हमें सख्ती से एक देश एक पाठ्य पुस्तक नियम का पालन करना चाहिए। दूसरा है, पाठ्य पुस्तकों को लिखने की वास्तविक प्रक्रिया में केवल कार्यशील वैज्ञानिकों को सम्मिलित करना चाहिए। तीसरा है, पाठ्य पुस्तकों को गहन तथा व्यापक रूप में पूर्व कार्यान्वित किया जाना चाहिए। और चौथा है, व्यक्तियों तथा एनजीओ से पाठ्य पुस्तकों को लिखवाना निरुत्साहित करना चाहिए। तो इसमें पूछा गया है कि पाठ्य पुस्तकों का विकास की प्रक्रिया का कौन सा एक वांछनीय लक्षण है, तो सी विकल्प इसमें सही है, पाठ्य पुस्तकों को गहन तथा व्यापक रूप में पूर्व कार्यान्वित किया जाना चाहिए, क्योंकि जो पाठ्य पुस्तकें होती हैं ये शिक्षण प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण अंग होती हैं, आप सभी लोग ये बात जानते हैं। तो सी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है, सुश्री प्रिया छात्रों को स्पंदन और ध्वनि के बीच संबंध दिखाना चाहती हैं। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि इस शैक्षिक उद्देश्य के लिए सबसे उपयुक्त है? पहला है मेज को उंगलियों से थपथपाना और आवाज सुनना। दूसरा है इलास्टिक के एक बैंड को खींचकर छोड़ना और उसमें होने वाले स्पंदनों को ध्यान से देखना। तीसरा है पानी में एक पत्थर फेंकना और उसे ध्यान से देखना। और चौथा है बोलते समय गले में होने वाले स्पंदन को महसूस करना। तो शिक्षिका जो है स्पंदन और ध्वनि के बीच संबंध दिखाना चाहती हैं, तो सबसे अच्छी गतिविधि पूछी गई है, तो डी विकल्प इसमें सही है, बोलते समय गले में होने वाले स्पंदन यानी कंपन को महसूस करना। जब आप बोलेंगे तो आपको ये कंपन जो है महसूस होंगे, तो डी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। ध्वनि जो होती है कंपन द्वारा ही उत्पन्न होती है और निर्वात में ध्वनि का गमन नहीं होता, ये आपको याद रखना है। ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है, आपके छात्र अभी अभी कक्षा आठ में प्रवेश किए हैं। अगर एनसीईआरटी के अनुसार कक्षा सात तक पढ़ाई गई सिद्धांतों में छात्रों ने लगभग निपुणता हासिल कर ली है, तो निम्नलिखित में से सर्वाधिक संभावना क्या है जिसका वे वर्णन नहीं कर पाएंगे? पहला है कपास के बीजों को कपास के तंतुओं से अलग करना। दूसरा है कृत्रिम तंतुओं का अलग अलग वस्तुओं में प्रसंस्करण। तीसरा है प्राकृतिक तंतुओं का ऊन में प्रसंस्करण। और चौथा है प्रयोगशाला की परिस्थितियों में रेशम कीट पालन की प्रक्रिया।
तो बच्चे कक्षा सात के हैं, यानी कक्षा सात को पास कर कर आए हैं और आठ में उन्होंने अभी अभी प्रवेश लिया है। तो इनमें से जिसका वर्णन भी नहीं कर पाएंगे वह विकल्प बताना है। तो ऐसे प्रश्न मैं ले चुकी हूँ इसके पहले प्रैक्टिस में, तो आप लोगों को पता होगा। तो कक्षा सात तक बच्चों को कपास के बीजों को कपास के तंतुओं से अलग करना ये कर लेंगे। कृत्रिम तंतुओं का अलग अलग वस्तुओं में प्रसंस्करण यही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये जो प्रश्न है ये उनके संज्ञानात्मक स्तर के ऊपर का है। तो बी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। इसका वर्णन भी नहीं कर पाएंगे, बाकी तीनों का वर्णन भी कर देंगे, क्योंकि कक्षा सात तक वो इन सब के बारे में पढ़ चुके हैं, लेकिन कृत्रिम तंतुओं का अलग अलग वस्तुओं में प्रसंस्करण उन्होंने नहीं पढ़ा है, तो इसका वर्णन नहीं कर पाएंगे। बी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है, सुश्री शिल्पा एक गतिविधि के माध्यम से पार्श्व परिवर्तन की अवधारणा पेश करना चाहती हैं। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि इस प्रयोजन के लिए सबसे उपयुक्त है? पहला विकल्प है एक कागज पर एक शब्द लिखना, फिर उस कागज को 180 डिग्री घुमाना। दूसरा है शीशे में देखते हुए एक पाठ्य पुस्तक पढ़ना। तीसरा है खुद को शीशे में ध्यान से देखना और चौथा है अक्षर ए को शीशे में दिखाना। तो पार्श्व परिवर्तन तब होता है जब हमें प्रतिबिंब उल्टा दिखाई देता है, यानी किसी का पार्श्व परिवर्तन हम देखते हैं तो वह हमें उल्टा दिखाई देता है। जैसे हम एम का पार्श्व परिवर्तन देखें तो यह हमें डब्ल्यू दिखाई देगा। इसी तरीके से पार्श्व परिवर्तन की अवधारणा पेश करना है तो क्या करना होगा, एक कागज पर एक शब्द लिखना और फिर उस कागज को 180 डिग्री घुमाना। तो किसी कागज पर आप एक शब्द लिखेंगे और उसे 180 डिग्री 180 डिग्री घुमा देंगे तो वह उल्टा दिखाई देगा। ए विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एक खुले सिरे वाले प्रश्न का सबसे अच्छा वर्णन करता है? पहला विकल्प है मानवों की कलाई किस प्रकार की हड्डियों से बनी हुई है। दूसरा है क्या सभी पशुओं में हड्डियां होती हैं। तीसरा है भिन्न प्रकार के पशु किस प्रकार एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरण करते हैं। और चौथा है चूल जोड़ किस प्रकार हिंज जोड़ से भिन्न है, यानी धुराग्र संधि किस प्रकार से कोर संधि से भिन्न है, ये पूछा गया है। तो इसमें खुले सिरे वाला प्रश्न पूछा गया है, यानी जो व्यापक सोच को बढ़ावा देते हैं और जिनके एक से अधिक उत्तर होते हैं। तो इसमें सी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, भिन्न प्रकार के पशु किस प्रकार एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरण करते हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न छात्रों में निगमनात्मक तर्क विकसित करने के लिए सबसे उपयुक्त है? पहला है, अंतः श्वसन के दौरान मध्यपट संकुचित क्यों होता है? दूसरा है, श्वास रंध्र और श्वास प्रणाल की किस प्रकार नासिका क्षेत्रों से तुलना की जा सकती है? तीसरा है, पादप जीवंत होते हैं, क्या पादप श्वसन करते हैं? और चौथा है, यदि भोजन गलती से श्वास नली में चला जाए तो क्या होगा? तो निगमनात्मक तर्क विकसित करने के लिए सबसे अच्छा प्रश्न पूछा गया है। तो निगमनात्मक तर्क में क्या होता है कि पहले नियम या सिद्धांत बताया जाता है, उसके बाद उदाहरण दिए जाते हैं। तो इसमें आप देखते हैं कि जो सी विकल्प है, इसमें पहले बता दिया गया कि पादप जीवंत होते हैं, क्या पादप श्वसन करते हैं, तो सी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। निगमनात्मक तर्क में बच्चे सामान्य से विशिष्ट की ओर और अमूर्त से मूर्त की ओर अग्रसर होते हैं, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है, अवसादन की अवधारणा को पेश करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे उपयुक्त साधन है? पहला विकल्प है फिल्टर पेपर, दूसरा है तेल और पानी का मिश्रण, तीसरा है पानी से भरे गिलास में एक पत्थर डालना और चौथा है मटमैले पानी का एक गिलास। अवसादन की अवधारणा को पेश करना है तो इसमें डी विकल्प सही होगा। मटमैले यानी कि पानी में मिट्टी मिली हुई है, ऐसा पानी गिलास में भरा हुआ है, कुछ समय बाद आप देखेंगे कि जो मिट्टी है वह तली में बैठ जाएगी। तो यही अवसादन की अवधारणा को पेश करने का सबसे अच्छा विकल्प है, तो डी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है, एक छात्र ने कहा कि मिट्टी में नमी बिल्कुल नहीं होती, निम्नलिखित में से कौन सी सुधारात्मक क्रिया इस गलत धारणा को दूर करने के लिए सबसे उपयुक्त है? पहला है लकड़ी के एक फट्टे पर मिट्टी का नमूना रखना, दूसरा है मिट्टी के नमूने के वजन की धूप में सुखाने से पहले और सुखाने के बाद तुलना करना, तीसरा है वर्षा होने के बाद मिट्टी का नमूना एकत्र करके उसकी जांच करना और चौथा है एक बीकर में मिट्टी और पानी को मिलाने के बाद इस मिश्रण को धूप में सुखाना। तो छात्र कहता है कि मिट्टी में नमी बिल्कुल नहीं होती, तो उसे उसकी इस अवधारणा को किस प्रकार, यानी जो उसकी गलत अवधारणा है उसे कैसे सुधारा जा सकता है? तो क्या करना होगा कि मिट्टी के नमूने के वजन की धूप में सुखाने से पहले और सुखाने के बाद तुलना करना, यानी थोड़ी सी मिट्टी लेनी है, उसके वजन यानी कि उसको तौलना है, उसके वजन को नोट कर लेना है, उसके बाद उस मिट्टी को सुखाना है, फिर से तौलना है, फिर उसके वजन को नोट करना है, फिर दोनों की तुलना करके बताना है बच्चे को कि मिट्टी में नमी होती है जो धूप में सूख गई है। तो जो मिट्टी आपने सुखाने से पहले तौली थी उसका वजन ज़्यादा होगा नमी के कारण और सूखने के बाद मिट्टी हल्की हो जाएगी। तो बच्चे की गलत अवधारणा को इसी से दूर किया जा सकता है। बी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय सिमुलेशन सॉफ्टवेयर का द्वारा सबसे अच्छी तरह सिखाया जा सकता है? पहला विकल्प है, एक असमतल सतह पर गेंद को लुढ़कते हुए रुक जाने तक की दूरी का परीक्षण करना। दूसरा है, तराजू का प्रयोग करते हुए विभिन्न वस्तुओं के भार नापने का प्रभाव। तीसरा है, पहियों के साथ या उनके बिना कुर्सियों को धकेलने के प्रभाव। और चौथा है, ऊंचाई से फेंकी गई गेंद के प्रक्षेप पथ का परीक्षण करना। तो सिमुलेशन सॉफ्टवेयर से संबंधित एक प्रश्न पहले भी प्रैक्टिस में मैंने लिया था। सिमुलेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है? तो सिमुलेशन सॉफ्टवेयर या तो एक वास्तविक या काल्पनिक प्रणाली का कंप्यूटरीकृत मॉडल है, जिसे यह सिखाने के लिए डिजाइन किया गया है कि सिस्टम कैसे कार्य करता है। जब छात्र सिमुलेशन का उपयोग करते हैं तो उन्हें कार्यों और उन्हें पूरा करने के क्रम को चुनना होगा। सिमुलेशन का उपयोग प्रयोगशाला प्रयोगों, भूमिका निर्वहन या यहाँ तक कि एक क्षेत्र भ्रमण के स्थान पर या एक पूरक के रूप में किया जा सकता है। अब इसमें पूछा गया है कि सिमुलेशन सॉफ्टवेयर द्वारा सबसे अच्छी तरह सिखाया जा सकता है, तो ऊंचाई से प्रक्षेपित गेंद के प्रक्षेप पथ का परीक्षण करना। डी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक हुक गतिविधि वह होती है जो छात्रों के वर्तमान ज्ञान का उपयोग करती है और रुचि पैदा करती है। प्रकाश संश्लेषण के विषय पर एक परिचयात्मक पाठ शुरू करते समय सुश्री सलोनी के उपयोग के लिए निम्नलिखित में से कौन सी सबसे अच्छी हुक गतिविधि होगी? पहला है, क्या होगा अगर पौधों से पत्तों को हटा दिया जाए? दूसरा है, स्वपोषी और विषमपोषी के लिए पोषक तत्वों के विभिन्न स्रोत क्या होते हैं? तीसरा है, प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या आवश्यक है? और चौथा विकल्प इसमें छप नहीं पाया है, तो चौथा विकल्प है, क्या आपने ऐसे पौधे देखे हैं जिनके पत्ते हरे नहीं होते? अब इसमें पूछा गया है कि वह हुक गतिविधि के बारे में पहले बताया गया है और फिर पूछा गया है कि कौन सी सबसे अच्छी हुक गतिविधि होगी। तो पहला विकल्प जो लिखा है कि क्या होगा अगर पौधों से पत्तियों को हटा दिया जाए, तो ए विकल्प सबसे अच्छा है हुक गतिविधि के लिए। अगले तीन प्रश्न फिर से एनसीईआरटी के हैं। तो लिखा है, क्लोनिंग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सर्वदा सही है? पहला विकल्प है, यह केवल जंतुओं में संभव है। दूसरा है, इसमें किसी कोष का किसी जीवंत भाग या किसी जीव का सटीक प्रतिलिपिकरण होता है। और तीसरा है, इसमें बहुसंख्या में संतति की उत्पत्ति होती है।
तो क्लोनिंग क्या होता है? अलैंगिक प्रजनन के माध्यम से किसी कोष का जानवर के एक हिस्से या पूरे जानवर की सटीक प्रतिलिपि का उत्पादन क्लोनिंग कहलाता है। अब इसमें लिखा है कि यह केवल जंतुओं में संभव है, तो ये गलत है क्योंकि यह मनुष्यों में भी संभव है। तो पहला इसमें गलत हो गया, दूसरा सही है, तीसरा भी सही है कि इसमें बहुसंख्या में संतति की उत्पत्ति होती है और इसमें किसी कोष का किसी जीवंत भाग या किसी जीव का सटीक प्रतिलिपिकरण होता है। तो दूसरा और तीसरा इसमें सही है, यानी कि आपका जो तीसरा विकल्प है वही इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। लिखा है गलत कथन चुनिए, यानी इनमें जो गलत है वह बताना है। पहला है गर्म किए जाने पर चुंबक अपने गुणधर्म खो देता है। दूसरा है बार चुंबकों को जोड़ों में इस तरह रखना चाहिए कि विजातीय ध्रुव एक साथ हों। तीसरा है चुंबक के समान ध्रुव एक दूसरे को विकर्षित करते हैं। और चौथा है निकिल एवं कोबाल्ट चुंबक से आकर्षित नहीं होते। तो इसमें जो गलत है वह बताना है। चुंबक के बारे में मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ कि चुंबक जो होता है दो प्रकार का होता है, स्थायी और अस्थायी। इसमें दो ध्रुव होते हैं, एक उत्तरी ध्रुव, एक दक्षिणी ध्रुव। समान ध्रुव एक दूसरे को विकर्षित और विपरीत ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। ये मैंने आपको पढ़ाया है। अब इसमें लिखा हुआ है कि जो गलत है वह बताना है। तो जो डी विकल्प लिखा हुआ है कि निकिल एवं कोबाल्ट चुंबक से आकर्षित नहीं होते, जबकि ये आकर्षित होते हैं। लोहे से बनी वस्तुएं आकर्षित होती हैं और निकिल और कोबाल्ट भी चुंबक चुंबक की तरफ आकर्षित होते हैं। तो डी विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा क्योंकि इसमें गलत बताना था, इसीलिए डी विकल्प उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है निम्नलिखित में से भूकंप से संबंधित कौन सा कथन गलत है? पहला लिखा है अधिकतम भूकंप विवर्तनिक प्लेटों के अचानक फिसलने से एवं ज्वालामुखी के विस्फोट के कारण होते हैं। दूसरा है रिएक्टर पैमाने पर तीन की तीव्रता का भूकंप सुनामी को उत्प्रेरित कर सकता है। तीसरा है एक स्थान पर बड़े भूकंप के बाद प्रायः छोटे भूकंप आते हैं। और चौथा है भूकंप के अध्ययन को सिस्मोलॉजी कहते हैं। तो इसमें पहला सही है, तीसरा भी सही है, चौथा भी सही है, लेकिन जो बी नंबर लिखा हुआ है यानी दूसरा के रिएक्टर पैमाने पर तीन की तीव्रता का भूकंप सुनामी को उत्प्रेरित कर सकता है, ये गलत है। तो यही इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा क्योंकि गलत पूछा गया है। अब ये क्यों गलत है? क्योंकि जो विनाशकारी भूकंप की तीव्रता होती है रिएक्टर पैमाने पर सात से अधिक होती है, यानी कि रिएक्टर पैमाने पर सात की तीव्रता का भूकंप सुनामी को उत्प्रेरित कर सकता है।
तो बी विकल्प गलत है और गलत ही पूछा गया है, तो यही इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो तीस प्रश्न मैंने लिए हैं, जिसमें मैंने आज एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन की संख्या ज़्यादा रखी है, पेडागॉजी के क्वेश्चन कम लिए हैं। तो किसी भी प्रश्न में आपको डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।